तो भाइयों राम राम, सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मेरे सामने खड़ी है K T M R C two hundred। एक डिटेल में रिव्यू करने जा रहा हूँ। जो लोग के टी एम लेने की सोच रहे हैं वो ये वीडियो लास्ट तक देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगी कि ये बाइक आपके लिए है कि नहीं है। ऑन रोड प्राइस भी मैं बताऊंगा। तो एक सबसे पहले तो आप एक ओवरव्यू देख लीजिए कि बाइक देखने में कैसी लग रही है। लुक वाइज सेम आपको इसमें 390 का फील आता है, क्योंकि देखने में 390 और 200 एग्जैक्टली सेम है। बट कुछ फीचर्स मैं बता दूं जो इसमें नहीं मिलते हैं, जो आपको आर सी 390 मिलते हैं, वो है कि इसमें आपको क्विक शिफ्टर नहीं मिलता है, ट्रैक्शन कंट्रोल नहीं मिलता है, और 390 में आपको क्विक शिफ्टर और ट्रैक्शन कंट्रोल मिल जाता है। इसमें आपको अंडर बेली एग्जॉस्ट मिलता है और 390 में आपको अंडर बेली एग्जॉस्ट नहीं मिलता, वहाँ पे आपको पूरा एग्जॉस्ट मफलर मिलता है। तो देख सकते हैं, पहले सबसे पहले आपको बाइक दिखा देता हूँ। ये ब्लैक कलर है, इसका ऑरेंज और ब्लैक जो काफ़ी ज़्यादा डायनेमिक लग रहा है। बात करते हैं फ्रंट लुक से, तो फ्रंट में आप देख सकते हैं सेम आपको वाइज़र मिल जाता है जो 390 में आपको मिला है, सेम आपको 200 में भी मिल जाता है। उसमें भी आपको जो मिरर्स होते हैं फ्रंट में, वो आपको फ्रंट वाइज़र के ऊपर मिल जाते हैं और सेम इसमें भी आपको मिल जाते हैं, आप देख सकते हैं। मैं एक बार मिरर्स भी ऑन करके दिखा देता हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं एलईडी के आपको इंडिकेटर मिल जाते हैं जो सेम आपको 390 में मिलते हैं। नीचे आपको देख सकते हैं नंबर प्लेट का स्पेस मिल जाता है और सेम 390 में भी आपको यही जगह मिलता है। बाकी हम अब मैं मिरर भी आपको दिखा देता हूँ, एक बार मैं खोल देता हूँ इसको, एक मिनट रुक जाइए, रुक जाइए, टाइट है, एक मिनट, एक मिनट, थोड़ा ऊपर से पकड़ता हूँ। हाँ, यहाँ से देख सकते हैं। तो मिरर्स खुलने के बाद थोड़ा सा हायाबुसा जैसा फील नहीं आ रहा है, मतलब थोड़ा सा वैसे लग रही है, मतलब स्पोर्ट्स बाइक आप देख सकते हैं। बाकी फ्रंट से आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से लग रही है। साइड प्रोफाइल से आप दिखा देता हूँ, आर सी 200 की आपको ब्रांडिंग मिल जाती है। फिर नीचे आते हैं टायर पे, तो आपको अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं। ऑरेंज कलर के टायर की बात कर लूँ तो 110 बाई 17 इंच के आपको टायर मिल जाते हैं। डब्ल्यू पी एपेक्स के आपको सस्पेंशन मिल जाते हैं जो काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल होते हैं, स्पेशली जब आप, आप ऑफ रोडिंग कर रहे होते हैं। टायर मैंने आपको बता दिया है 110 बाई 70 के आपको 17 इंच के ट्यूबलेस टायर मिलते हैं इसमें। और उस तरफ से भी मैं आपको दिखा देता हूँ डिस्क इसकी, और ए बी एस भी आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर। तो ब्लैक कलर का आपको मेडगार्ड मिल जाता है। और डिस्क की बात कर लूँ 320 एम एम की आपको बड़ी डिस्क मिलती है, डुअल चैनल ए बी एस के साथ आती है। तो सेफ्टी का भी ध्यान रखा गया है, कंफर्ट का भी ध्यान रखा गया है इसमें। बाकी आप देख सकते हैं इस तरीके का कुछ लुक है फ्रंट में, आप देख लीजिए काफ़ी ज़्यादा सिमिलर है जो 390 के, तो देखने में तो दोनों बाइक सिमिलर है। इस तरफ आप देख सकते हैं आर सी 200 की आपको ब्रांडिंग भी मिल जाती है, फॉन्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरह इसके यूज़ करे गए हैं, रेसिंग फॉन्ट है इसमें मिल जाते हैं, ग्राफिक्स भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहे हैं, के टी एम की ब्रांडिंग मिल जाती है। अब इधर मैं आता हूँ तो इधर से भी आपको दिखा देता हूँ, सेम आपको इस तरह से लाइट थोड़ी पड़ रही है तो ज़्यादा अच्छी लग रही है, आप थोड़ा और ज़्यादा क्लियर तरीके से देख सकते हैं। आर सी 200 की ब्रांडिंग मिल जाती है, ग्राफिक्स काफ़ी ज़्यादा डायनेमिक इसके लग रहे हैं।
बाकी इंजन पे चलते हैं तो इंजन पे आपको भी रेसिंग KTM की आपको ब्रांडिंग मिल जाती है। यहाँ पे आपको इंजन का सेटअप देख सकते हैं मिल जाता है। बाकी ऊपर भी आप देख सकते हैं KTM की आपको फ्यूल टैंक पे ब्रांडिंग मिल जाती है। मैं आगे आकर दिखा देता हूँ, ये देख सकते हैं वाइट कलर में आपको KTM की ब्रांडिंग मिल जाती है। मेटल बॉडी मिल जाती है फ्यूल, बाकी सब फाइबर बॉडी, सिर्फ फ्यूल की जो टंकी है वो है मेटल बॉडी। बाकी नीचे आप चलते हैं तो इंजन की बात करते हैं तो रेसिंग KTM की आपको ब्रांडिंग मिल जाती है। 199.5 सीसी का आपको single cylinder liquid cool 4 stroke engine मिल जाता है। मैक्स पावर की बात कर लें तो 25 8 PS की मिलती है। टॉर्क की बात कर लें तो 19.5 Nm का टॉर्क मिल जाता है। उसके नीचे आपको ग्राउंड क्लियरेंस भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। हाँ, यहाँ पे आपको ग्राउंड क्लियरेंस आप देख सकते हैं। ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिल जाती है 158 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। अंडर बेली एग्जॉस्ट इसमें मिल जाता है। डुअल स्टैंड नहीं मिलता, सिंगल स्टैंड के साथ आती है। बाकी रेयर की तरफ आप चलते हैं तो रेयर प्रोफाइल भी आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको फुट पैक्स मिल जाते हैं। मोनोशॉक सस्पेंशन देख सकते हैं, वाइट कलर का अच्छा खासा बड़ा आपको मिल जाता है, जो ऑफ रोडिंग में काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल प्रोवाइड करता है। बाकी रेयर टायर की अगर बात कर लूँ तो 150 बाई साठ के आपको 17 इंच के आपको टायर मिल जाते हैं। डिस्क की बात कर लूँ 230 एम एम की डिस्क मिलती है विथ ABS, तो डुअल चैनल ABS के साथ आती है। ऑरेंज कलर के आपको अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं जो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन लग रहे हैं इसमें। बाकी सारी चीज़ें मैंने आपको दिखा दिया है रेयर के बारे में। और टायर की जो ग्रिप है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, अभी मैं आपको दिखा दूँ, ये देख सकते हैं जो टायर हो वो स्किड करेंगे नहीं क्योंकि ग्रिप है ना इसमें अच्छी, तो अगर आप पानी में बारिश में भी चलेगी तो काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखा गया है इसमें। KTM की आपको ब्रांडिंग मिल जाती है, स्प्लिट मडगार्ड मिल जाते हैं ब्लैक कलर के मैट फिनिश के साथ। यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर मिल जाता है, आप देख सकते हैं। बाकी उसके ऊपर आपको नंबर प्लेट का स्पेस मिल जाता है और साइड में आपको एलईडी के टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं। टेल हेड हेडलाइट जो है पीछे की वो सेम आपको मिल जाती है, जो RC 390 मिलती है टेल लाइट, वो आपको 200 में भी टेल लाइट मिल जाती है। ग्रैब हैंडल सेम आपको 390 में जो मिलते हैं वही आपको 200 में भी मिल जाते हैं। सीट भी आपको सेम आपको 390 में जो मिलती है वो इसमें भी मिल जाती है। सीट हाइट की बात कर लूँ तो 824 एम की सीट हाइट मिलती है। RC की आपको ब्रांडिंग मिल जाती है, सीट के ऊपर स्प्लिट सीट मिलती है स्पोर्ट्स बाइक को स्पोर्ट्स का फील देने के लिए। बाकी थोड़ा जो पीछे वाला जो बैठेगा उसके लिए थोड़ा सा ज़्यादा रिस्की लग रहा है। बाकी फ्यूल टैंक की बात करूँ साढ़े तेरह लीटर का आपको फ्यूल टैंक मिल जाता है 200 में भी 390 में भी। अनफॉर्चुनेटली इंजन का सेटअप नहीं है, बैटरी नहीं लगी है इसमें, तो इसलिए मैं स्टार्ट करके नहीं दिखा पाऊँगा। बाकी माइलेज की बात कर लूँ 30 से 35 का आपको ये माइलेज दे देगी अगर आप ओवर स्पीडिंग नहीं करेंगे तो 30 से 35 का आपको माइलेज मिल जाता है E20 की ब्रांडिंग के साथ। बटन्स आपको थोड़े से नॉर्मल मिल जाते हैं इसमें, और 390 में आपको बटन्स थोड़े जॉयस्टिक्स वाले मिलते हैं और अच्छे मिलते हैं, इसमें बहुत नॉर्मल मिल जाते हैं। बाकी इसमें एडजस्टेबल क्लच नहीं मिलता है, वहाँ पे आपको एडजस्टेबल।
क्लच भी मिल जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें छोटी छोटी चीज़ें आपको दिखा रहा हूँ। मिरर आपको सेम मिलते हैं, जो 390 में आपको मिरर मिले वही आपको 200 में भी मिरर मिल जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं जो मैंने आपको बता दी है, एक मतलब कंपैरिजन भी कर दिया है थोड़ा थोड़ा 390 और इसका 200 का। बाकी अब ऑन रोड प्राइस की बात करूँ तो दो लाख सत्तावन हज़ार की ऑन रोड पड़ जाती है और 390 आपको तीन लाख अस्सी हज़ार रुपये की पड़ती है। लखनऊ के शोरूम की बात कर रहा हूँ, डिफरेंट स्टेट के डिफरेंट प्राइस होते हैं हो होते हैं तो चार पाँच हज़ार रुपये का अंतर हो सकता है। बाकी मोटा मोटा एक आइडिया आपको बता दिया, ये दो लाख सत्तावन की पड़ती है और वो पड़ जाती है तीन लाख अस्सी हज़ार रुपये की। बाकी ये रिव्यू पसंद आए हो तो लाइक कर लेना, चैनल में सब्सक्राइब भी कर लेना और अगर कुछ पूछना है तो कमेंट कर देना। बाकी आप के टी एम के शोरूम भी जा सकते हैं और ज़्यादा डिटेल के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, till then keep watching, keep loving. This is Alpha Male signing off, bye.